मोरिया रे बप्पा मोरिया रे आ गए मोरिया।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल Neeta Creation में। सर्वप्रथम आप सबको गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत बधाई। ये देखिए मेरे बहन के यहाँ पे गणेश जी की स्थापना की जाती है। मैं उसी का आपको एक छोटा सा वीडियो दिखा रही हूँ, गणेश जी की स्थापना का और उनके विसर्जन का। ये प्रथम दिन की पूजा का वीडियो है कि कैसे हम लोगों ने बप्पा को स्थापित किया है। पूरे शिव परिवार की मूर्ति है और गणेशा जी भी हैं। केले के पत्तों का मंडप बनाया हुआ है। टेबल पर हम लोगों ने उनको विराजमान किया है। बहुत ही खूबसूरत लाइटिंग की हुई है और कागज़ से भी बहुत सुंदर सजाया हुआ है। ये पूजा की तैयारी है, लौंग कपूर की आरती है, देसी घी का दीपक है, अखंड जोत की तैयारी है, फल है, मिठाई है और ये सब पूजा की सामग्री है। गूगल की धूप भी जलाएंगे दोस्तों। ये देखिए अष्टदल कमल बना हुआ है। अष्टदल कमल पे हमने कलश स्थापित किया है जिसके ऊपर नारियल विराजमान है। और अब ये पूजा आरती हो गई है। ये देखिए घी की जोत जल रही है, गूगल की धूप जल रही है और अब हमारी अखंड जोत भी प्रज्वलित हो गई है। ये आप देख सकते हैं। कलश के ऊपर नारियल स्थापित है, उस पर मौली बांधी हुई है, शुभ बनाया हुआ है और ये शिव परिवार का दृश्य है।
संग में ले आना सीता मैया मेरे घर में पधारो, संग में ले आना सीता मैया पधारो, गजानन जी मेरे घर में पधारो।
दोस्तों पहले दिन हमने बप्पा को नृत्य और गायन से रिझाया और अब मैं आपको विसर्जन के दिन का वीडियो दिखाने जा रही हूँ।
Ganpati Bappa मोरया, अगले बरस तू जल्दी आ। Ganpati Bappa मोरया, अगले बरस तू जल्दी आ। Ganpati Bappa मोरया, मंगल मूर्ति मोरया।
दोस्तों आज के दिन हमने बप्पा को तरह तरह के व्यंजनों का भोग लगाया है और बप्पा का विसर्जन करेंगे। पूड़ी, कचौड़ी, मटर पुलाव, बूंदी का रायता, रसमलाई, खीर, फ्राई आलू, आलू पनीर की सब्जी आदि। दोस्तों हमारे Ganpati Bappa इको फ्रेंडली हैं, तो हमने उनको अपने घर पर ही जल विसर्जन करना उचित समझा। जैसा कि आप सब जान रहे हैं आजकल लॉकडाउन चल रहा है, तो सभी लोग अपने घर में ही विसर्जन कर रहे हैं बप्पा का। तो हम लोगों ने भी एक नए टब में गंगा जल डाल करके गंगा मैया का आवाहन करके Ganpati Bappa का पूरे परिवार सहित उसमें ही विसर्जन किया है। पूरब की दिशा की तरफ इस जल में गंगा जल और फूल, गुलाब के, गेंदे के और सफ़ेद फूल और दूब जो बप्पा को हमने चढ़ाई थी, वही सब कुछ इस जल में मिलाया है और बप्पा का इसी में विसर्जन किया है। अब धीरे धीरे ये पूरा इसमें घुल कर मिल जाएंगे। फिर इसकी थोड़ी सी मिट्टी निकाल करके हम लोग उसको उसी जगह पर स्थापित करके आरती करेंगे और बप्पा का भोग लगाएंगे। दोस्तों।
दोस्तों, यह दृश्य बड़ा ही सुहावना लग रहा है। प्रथम बार हमें गणपति की स्थापना करने का और उनका विसर्जन करने का, उनकी पूजा आरती करने का और भोग लगाने का ये सुनहरा अवसर Ganpati Bappa की कृपा से ही प्राप्त हुआ है दोस्तों, क्योंकि ये मुख्यतः महाराष्ट्र का त्यौहार है और साउथ में भी खूब मनाया जाता है। और मेरी बहन हैदराबाद में रहती थी तो वहाँ उसके वहाँ मनाया जाता था। तो चूँकि अब वो यहाँ पर शिफ्ट हो गई है तो यहाँ पर उसने अपने घर पे गणपति जी की स्थापना करी और विसर्जन किया। और हम लोग बहुत ही सौभाग्यशाली हैं कि हमको उसमें शामिल होने का बप्पा ने मौका दिया। इस मौके पर हम सबने अबीर गुलाल का टीका एक दूसरे को लगाया और एक कमरे से दूसरे कमरे तक होते हुए सब पर एक दूसरे पर अबीर गुलाल उड़ाया। तो बहुत ही आनंद आया दोस्तों, इसकी एक अलग ही अनुभूति हुई। जैसे लोग दुर्गा पूजा पंडाल में दुर्गा माता की मूर्तियाँ विसर्जित करते हैं, Ganpati Bappa को विसर्जित करते हैं, उसी प्रकार से ये हम लोगों ने किया और हम लोगों को इसमें बहुत ही आनंद आया। इतना आनंद आया कि मैं आपको वर्णन नहीं कर सकती। लग रहा था साक्षात हम लोग गंगा मैया के पास जाकर ही बप्पा का विसर्जन किया है और धीरे धीरे ये पूरा घुलते जा रहे हैं और पानी में मिलते जा रहे हैं दोस्तों। बड़ा ही आनंददायी दृश्य लग रहा है दोस्तों। दोस्तों आप देख रहे हैं धीरे धीरे पूरा शिव परिवार की मूर्ति जल में विलीन होती जा रही है, घुलती जा रही है और हम लोग वहाँ पर बैठकर बप्पा का भजन कीर्तन कर रहे हैं, गंगा मैया की जय बोल रहे हैं और इस अद्भुत दृश्य का अवलोकन कर रहे हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि कभी पूरा घुल जाए और फिर हम इसकी मिट्टी लेकर आगे की पूजा संपन्न करें दोस्तों। और अब देखिए दोस्तों, मूर्ति पूरी तरह से पानी में घुल गई है। तो अब इसकी थोड़ी सी मिट्टी हम ले करके उसी स्थान पर चलेंगे जहाँ पर शिव परिवार विराजमान था, बप्पा विराजमान थे और वहाँ पर इस मिट्टी को स्थापित करके हम लौंग कपूर की आरती करेंगे, देसी घी की आरती करेंगे। तिल का तेल का दीपक हमारा अखंड जल ही रहा है। गूगल की धूप, चंदन की धूप सबसे प्रभु का पूजा आरती करेंगे, उसके बाद प्रभु को भोग लगाएंगे। चलते हैं दोस्तों, अब हम फिर परिक्रमा करते हुए चलते हैं। जैसे आए थे उसी प्रकार से अब हम देखिए पहुंच गए हैं उस स्थान पर। ये देखिए मिट्टी को हम लोग उसी चौक पर स्थापित कर दे रहे हैं दोस्तों। और अब इसके बाद ये देखिए भोग आप देख रहे हैं, बप्पा के सामने सब विराजमान है। आरती हो गई है, पूरे घर में आरती घुमाई गई है दोस्तों। अब देखिए इस जल को हम लोग बाद में गमले में डाल देंगे और अपने पूरे घर में थोड़ा थोड़ा सा छिड़क देंगे क्योंकि गंगा जल मिला हुआ है दोस्तों। दोस्तों देख रहे हैं हम लोगों ने एक दूसरे का अबीर गुलाल लगाया हुआ है। तो देख रहे हैं मेरे चेहरे पर कितना गुलाल लगा हुआ और मुझे बड़ा ही आनंद आ रहा है दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको ये मेरा छोटा सा प्रयास बहुत अच्छा लगा होगा। गणपति स्थापना और विसर्जन का लाइक कमेंट शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल।